विलियम गिल्वर्ट के माध्यम से मैगनेट का जो सब प्रपटीज है उन्हें डिस्कावर किया गया था इलेक्ट्रिकाल टोपिक्स में आज हम लोड स्टोन के बारे में डिस्कसन करेंगे So hi friends, welcome to SVZN Earth official with your host SVZN Earth Step ahead from imagination तो चलिए अब हम लोड स्टोन के बारे में ब्रीफली डिस्कस करते हैं लोड स्टोन वाज डिस्कावर एबाउट 800 BC इन मैगनेशिया यानिकी 800 BC में लोड स्टोन मैगनेशिया में डिस्कावर किया गया था लोड स्टोन is used to make artificial permanent magnet यानिकी लोड स्टोन को artificial permanent magnet प्रेपेर करने के लिए इस्तमाल किया जाता है यानिकी लोड स्टोन हमेशा आर्थ का नर्थ और साउथ डिरेक्शन को इन्डिकेट करता है अगर आपको magnetism topics से कुछ knowledge मिला है तो इस वीडियो को like कर दिजिए इसके अलाबा description में जो link दिया गया है बहां पे click करके आप electrical से जुड़े knowledgeable वीडियो के बारे में जान पाएंगे the first use of magnet was magnetic needle for navigation by Chinese यानि की magnet का जो सबसे पहले use था वो Chinese के माध्यम से navigation के लिए इस्तमाल किया गया था the properties of magnet was discovered by scientist William Gilbert यानि की scientist William Gilbert के माध्यम से magnet का जो सब properties है उन्हें discover किया गया था okay friends time to end up magnetism topics on lodestone till then subscribe like and share sbzan earth official take care thank you